आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में हमसे पूछा गया है कि जो कील टर्म है, हम इनमें से फ्लावर के किस पार्ट के एक स्पेशल टाइप के लिए यूज़ करते हैं। तो इसके लिए पेटल्स यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। हमें मालूम है कि फ्लावर के अंदर करोला नाम का एक वर्ल होता है, जिसमें ब्राइटली कलर्ड मेंबर्स होते हैं, इन्हें हम पेटल्स कहते हैं, और ये पॉलिनेशन के लिए इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करने का काम करते हैं। तो पेटल्स की जो आपस में अरेंजमेंट होती है कि कोरोला में किस तरह से ये अरेंज्ड है, इसके लिए हम एस्टिवेशन वर्ड यूज़ करते हैं और फ्लावर मॉर्फोलॉजी में तरह तरह की एस्टिवेशन को स्टडी किया जाता है। तो एक पर्टिकुलर टाइप की एस्टिवेशन होती है, इसमें हम क्या देखते हैं कि पाँच पेटल्स हमें फ्लावर में मिलेंगे, जिनमें से एक पेटल पोस्टीरियर होगा। इस पोस्टीरियर पेटल को, जो ऑड वन है, किसी के साथ पेयर्ड नहीं है, हम फ्लावर का स्टैंडर्ड पेटल कहते हैं। फिर हमारे पास ये पोस्टीरियर पेटल एनक्लोज कर रहा होगा दो लेटरल पेटल्स को। इन पेटल्स को हम विंग्स का नाम देंगे और ये आपस में पेयर्ड हैं। और फर्दर ये जो विंग्स हैं, ये दो एंटीरियर पेटल्स को एनक्लोज करे होते हैं और ये एंटीरियर पेटल्स आपस में जुड़े होते हैं, फ्यूज्ड होते हैं कील नाम का एक स्ट्रक्चर बनाने के लिए। और इस पर्टिकुलर टाइप की जो एस्टिवेशन है, इसको हम वेक्सिलरी एस्टिवेशन का नाम देते हैं या पेपिलियोनेशियस एस्टिवेशन भी कहते हैं। और ये कैरेक्टरिस्टिक होती है, अगर हम फ्लावरिंग प्लांट्स की बात करें तो हमारी फेबेसी फैमिली की। इसका कॉमन एग्जाम्पल हम ले सकते हैं कि अगर पी प्लांट के हम फ्लावर्स देखेंगे तो उनके फ्लावर्स में हमें इस तरह की एस्टिवेशन मिलेगी जिसमें एक पेटल अकेला होगा, स्टैंडर्ड पेटल होगा जो पोस्टीरियरली लोकेटेड, ये एनक्लोज करता होगा दो लेटरल पेटल्स को जिन्हें हम विंग्स कहेंगे, और ये लेटरल पेटल्स फर्दर ओवरलैप कर रहे होंगे दो एंटीरियर पेटल्स को जो आपस में फ्यूज करके कील नाम का स्ट्रक्चर बना रहे हैं। और ये जो कील है ये एनक्लोज करे रहता है फ्लावर के जो अंदर के पार्ट्स हैं, यानी रिप्रोडक्टिव पार्ट्स जो इसके हैं, स्टेमन्स और कार्पल्स को। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, क्योंकि करोला के अंदर यानी पेटल्स की एक पर्टिकुलर टाइप की अरेंजमेंट में हमें कील स्ट्रक्चर मिलता है वेक्सिलरी एस्टिवेशन के अंदर, इसीलिए हम कहेंगे कील क्या हो गया, एक special type of option B petals.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।